हाई फ्रेंड्स वेल्कम टो कुकिंग हुक आज मैं आपके लिए जो रेसेपी लेकर आई हूँ वो बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है तो मेरी रेसेपी आपको कैसी लगी मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीज तो चलिए बिना टाइम विष्ट के शुरू करते हैं आज की रेसेपी तो सबसे पहले में यहां पर ले रही हूं एक पावल और इसमें डाला है मैंने एक कप सूजी यह तकरीबन सौ ग्राम सूजी लिया है मैंने आपर उसके बाद हमाट करेंगे हापर कुछ वेजिटेव यूज कर सकते हैं अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद है हापर मैट करेंगे कुछ मसाली जैसे कि यह सौल्ट आप टेस्ट का कॉर्णिंग ले सकते हैं आदा चमच रैट चिली पावडर इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं और इसकी बाद हम इसमें रालेंगे थोड़ा थोड़ा करकर पानी और इसका एक पेश्ट तयार करेंगे कुछ इस तरीके का इसे हम ढखकर पंदरा मिनिट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं पंदरा मिनिट हो गये हैं हमारा बैटर जो है वो काफी स्मूथ हो गया है तो चलिए अब हम इससे आगे का प्रोसेस त्यार कर लेते हैं मैंने या पर लिया एक पैन और इसमें डाला है थोड़ा सा ओल उल प्रली दिभा, बैट डाल कर लेते हैं इस बैट को हमें साइट से सेट लेना है यह जो हुमारा ब्रेड है वो सिख चुका है अब हम इसे पलट लेते हैं और इस पर हम बैटर लगाते हैं जो भी हमने तयार किया था इसे हम चारो तरफ से कवर कर देंगे आप चाहें तो यहाँ पर ब्रेड की जो किनारी है वो निकाल सकते हैं लेकिन मुझे यह पसंद है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती है चारो तरफ से हमें इसको बैटर को फैला लेना है यह देखिए इस तरीके से अब हम इसे ढगकर दो मिनिट तक पकाएंगे तो मिनिट बाद इसे चेक कर लेते हैं और इसको हम पलट देते हैं इस पर लगा देते हैं थोड़ा सा ओयल आप चाहें तो इसे बिना ओयल के भी बना सकते हैं अगर आप लोने श्टिक यूज़ कर रहे हैं तो लेकिन ओयल डालने से थोड़ा सा और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है अब हम इसे दो मिनिट तक रखकर और पकाते हैं थोड़ा थोड़ा से क्या है अब जो है हम इसके दूसरी साइड में बैटर लगा लेते हैं आप चाहें तो इस पर एक साइड बैटर लगा कर भी यूज़ कर सकते हैं यह तब भी उतना ही ज्यादा टेश्टी लगता है इस पर भी हम इसको चारो तरफ से फैला लेंगे और इसको पलट लेंगे और थोड़ा सा इस पर ओइल लगा देगे अब इसको हम ड़क कर दो मिनिट तक फिर से पकाएंगे अब इसी तरीके से पलट पलट कर हम इसको दोनों साइट से से शेख लेंगे इस पूरे प्रोसेस में गैस की फिलीम जो है वो आपको मीडियम ही रखनी है हाई फिलीम पर बिल्कुल नहीं पकाना है वरना जो हमारे ब्रेड और सूजी है वो दोनों ही जल जाएंगे देखिए यह जो हमारे ब्रेड है वो सिख चुके हैं दूसरी साइट से भी प्रट कर चेक कर लेते हैं यह बिल्कुल तैयार है अब मैं आपको इसे कट करकर दिखाती हूँ देखिए कितने बढ़िया सिख चुके हैं यह तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बदाएए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए